Welcome back friends, मैं हूं आपका होस्ट आपका दोस्त Prabhat Kumar Singh. मैं आप सभी का welcome करता हूं अपने channel YouTube channel P K Mantra English classes पर। और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं एक chapter के क्वेश्चन आंसर्स को लेकर के, उसके आंसर की को लेकर, जिसका नाम है So what are you anyway, और जिसके ऑथर हैं Lawrence Hill. तो उसी के आंसर की को लेकर मैं आज आया हूँ। चलिए, इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बहुत पहले बना दिया हुआ है, लास्ट ईयर ही बना दिया हुआ था। तो लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन का वीडियो वो निश्चित रूप से उसके बाद आपको क्वेश्चन आंसर अच्छे से समझ में आया होगा, आएगा। यदि आपने उसको देख लिया है फिर तो अच्छी बात है, नहीं तो लिंक ऊपर आई बटन में है और डिस्क्रिप्शन में भी है, वहाँ से भी जा कर के आप देख सकते हो। वैसे तो मैंने आ, सारे ही चैप्टर्स को नाइन्थ एडिशन के सारे ही chapter को एक्सप्लेन कर दिया, बस अब क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर्स को अपलोड कर रहा हूँ। इसके भी एट्थ एडिशन के कई सारे चैप्टर्स मैंने कर दिए, बस नाइन्थ एडिशन का जो है वो हो रहा है। चलिए तो चलते हैं, जानते हैं। सबसे पहले जैसा कि होता है इसमें हमेशा अंडरस्टैंडिंग the text है, तो अंडरस्टैंडिंग the text में कहता है answer these question, what are you anyway, para 46। इसको पढ़ना और इसके आधार पे जवाब देना है, है ना, कि what did Nortons, Nortons वो जो मियाँ बीवी दोस्त uh, यात्रा कर रहे थे, want to know about Carol, ये पूछ करके कि तुम आखिर हो क्या। तो the Nortons were curious about Carol's ethnic origin, है ना। एथनिक है जातीयता, बेसिकता, मूलता के लिए किस मूल की है, है ना, की है वो लड़की। They had notice that her skin tone different from theirs. Different कैसे था, आपने पढ़ा होगा, न तो वो पूरी वाइट थी न तो वो पूरी ब्लैक थी, ब्राउनिश टाइप की थी। So they would not stop asking, है ना, कार्ली या कार्ल कहिए, about her racial identity. They asked outrageous question, है ना, गुस्सा दिलाने वाले question in an arrogant way. मतलब देखिए एरोगेंट वे एक अज्ञानी के भांति, आज पढ़े लिखे लोग हैं तो हमें किसी से जाति धर्म इत्यादि आदि पूछना उचित बात नहीं। हाँ, उसके पर्सनल कुछ पूछिए, क्या करते हो, क्या है नहीं है, है ना। हालांकि वो तो एक ऐड आता है आजकल वीडियो पे कि वो मतलब वो लोग वीडियो बनाते हैं कि अंकल आए घर में, पूछा और बेटा क्या हाल है, तो बस अंकल सब बढ़िया, और पढ़ाई कैसी चल रही है, तो उसमें वो सीधा खड़ा हो जाता है, कहता है चलो बाहर निकलो, पढ़ाई के बारे में नहीं पूछने का। <laughs> तो आजकल तो उस पर भी ये हो जाता है, ज़्यादातर बच्चों की आज यही ये रहती है। लेकिन खैर वो अच्छी बात नहीं, वो पूछना तो अच्छी बात है, है ना। When uh, none of these questions got uh, her to tell them what her face was, Mr. Norton could not hold, है ना। तो मिस्टर नॉर्टन से बर्दाश्त नहीं हुआ, जब वो किसी का भी जो भी जवाब देती थी, आपने इस chapter में पढ़ा हुआ, कभी मम्मी का कलर तो कभी येलो कहती थी, कभी रेडी वगैरह वगैरह जो भी है, क्योंकि वो समझ नहीं रही थी कि वो किस आधार पे पूछ रहे हैं ये लोग। तो उस फिर मिस्टर नॉर्टन को वो अपने पेशेंस को नहीं रोक सके एनी मोर, और उन्होंने डायरेक्टली आस्क्ड कैरल से डायरेक्ट पूछ लिया what are you anyway, he meant to find out her racial identity was, है ना। उनका अर्थ ये था कि जाने किस रेस की है, ब्लैक है वाइट है, मतलब इसके खास करके पेरेंट्स जो है वो क्या है। बी में कहता है what do you think is the problematic with question, है ना, क्या प्रॉब्लम है क्वेश्चन में। Does the word what make a person seem to less than human. हाँ, हम्म, क्या आपको लगता है कि ये व्हाट पूछना क्या लेस देन ह्यूमन है, और है तो कैसे। The pronoun what is generally used for inanimate objects, हालांकि ये जनरली इनएनिमेट ऑब्जेक्ट के लिए जो मतलब, अ, जो डायरेक्ट नहीं है, जो हमारे सामने नहीं है, या यूँ कह लीजिए निर्जीव वस्तुओं के लिए पूछा जाता है। व्हेन वी एड्रेस, हालांकि ऐसा कुछ नहीं है, when we address a human being we definitely don't use what, तो हम नहीं कहते हैं, है ना। आ, आ, the pronoun attributed to living object is who, है ना, जो यदि हम कहें तो उसको हु से पूछना चाहिए, है ना, कि हु आर यू। तो एक तो वाट ऐसे भी गड़बड़ था। दूसरी बात कहता है कि when the Nortons ask Carol what she is it makes her seem less of human, तो निश्चित रूप से लेस ऑफ ह्यूमन है, वो तो ह्यूमन दिख ही रहा है। हमने कहा तो अभी कि मैंने, मैं भी इसमें राय दूंगा कि ये पूछिए आप कहाँ पढ़ते हो, किस जगह रहते हो, क्या है, पापा क्या करते हैं, मम्मी, तो ये तो संभव है। चलिए नेक्स्ट इसी पर है कि is there any word in phrase, phrase in para 32 that does the same thing, क्या कुछ कोई ऐसा है 32 पैरा में जो कि सेम थिंग होता है। तो they are neither one thing nor the other, हाँ यही है, है ना। This phrase dehumanize Carol by making merely a thing, कि मतलब ना तो ये ये है ना वो तो वो है, मतलब ना ये घोड़ी है ना काली, तो है क्या, है ना। तो ये भी लेस देन ह्यूमन कहना ही हुआ बिल्कुल, है ना। तो ये, ये फ्रेज है उसमें। सेकंड भी उसी प्रकार से है, मतलब कि आंसर वाला answer this question about Carol about her understanding of the race, है ना, कि वो कितना समझ पाती है। तो does Carol understand the term race और मुलेटो, मुलेटो मीन्स होता है वो दो रेस के, जैसे उसके मदर फादर दोनों दो रेस के थे, एक ब्लैक थे एक वाइट थे, तो वो होता है। कैरल डज नॉट अंडरस्टैंड, ना बिल्कुल नहीं, the term race but from the tone of Nortons, लेकिन उसके टोन से she can deduce what is something bad, तो लगा कि कुछ तो ये गलत पूछ रहे हैं हमसे। सी, क्योंकि जो जवाब दिया नॉर्मली उसका तो ठीक है, फिर उस पर बार बार जोर दे रहे हैं। She has not heard the word mulatto, उसने मुलेटो शब्द नहीं सुना था इधर, ये सुना भी नहीं था। She is no not so taken aback, taken aback means होता है बहुत ज़्यादा सरप्राइज होना। When she is asked whether she is a mulatto और नॉट, क्या तुम मुलेटो हो या नहीं, लास्टली जब पूछ देते हैं। शी फंबल्स, वो एकदम से फपक पड़ती है, and ask what the word mean, कि भाई ये क्या आप पूछ रहे हो, तभी तो वो जो है चिल्लाने लगती है ना, ज़रूरी भी है इस तरह के लोगों को जवाब देना ताकि वो फिर लाइफ में ऐसा ना पूछे। बी है when Carol first sees Nortons does the identity, does she identify them as white skinned, क्या उसको वाइट स्किन की तरह वो आइडेंटिफाई करती है। When Carol first sees the Norton she does not notice Mister Norton sunburnt face, sunburnt जैसा।
Face, but the skin colour does not strike her as different from her own skin tone. लेकिन वो बच्ची थी इसलिए उसको ये नहीं किया भाई है तो ठीक है सनबर्ट होगा किसी कारण से होगा। The word Carol use to describe Mister Norton is big, उसको बिग शब्द का इस्तेमाल किया। She also notices that her face is sunburnt, है ना, कि सनबर्ट है, लेकिन उससे उसका कुछ लेना देना नहीं। सी कहता है do you think Carol understand colour of skin और race as a major difference between people. क्या उसको ऐसा लगता है कि पीपल के बीच में ये कलर के डिफरेंस से कोई डिफरेंस होता है क्या, ऐसा कैरल सोचती है? तो आप, मुझे तो बिल्कुल भी नहीं लगता है। चलिए जानते हैं क्या है। कैरल इज़ टू यंग, बहुत छोटी, यंग मीन्स याद रखेंगे जवान भी होता है, यंग मीन्स छोटा भी छोटी भी होता है। तो यहाँ पर वो बहुत छोटी है एंड टू इनोसेंट और बड़ी सिंपल है, है ना, to be able to comprehend the differences that divide the world, है ना, जो दुनिया को जैसे अपने यहाँ इंडिया में कि ये जाति के ये धर्म के है, तो वो समझने के लिए काफ़ी छोटी उम्र उसकी थी, मतलब वो नहीं समझती थी, है ना। Even though she thinks that Mister Norton's face is a bit sunburnt, हालांकि वो थोड़ा सा सनबर्ट है इसमें कोई शक नहीं, लेकिन उससे कोई नहीं, डज नॉट बॉदर हर, इससे उसको कोई इस बात की फिक्र नहीं है, बॉदर नहीं है, that he is of a different skin tone. In sharp contrast are the Nortons whose sole concern is to find out Carol's ethnic identity. तो ये कोई केयर नहीं करती, बट ये जो नॉर्टन्स है वो ये जानना चाहते कि भाई ये किस रेस की है। Third question, answer this question about the Nortons. Nortons के बारे में आप जवाब दीजिए कि what is the first thing Mister Norton notices about Carol, क्या नोटिस करते हैं मिस्टर नॉर्टन कैरल के बारे में। The first thing that Mister Norton notices about Carol was her black doll, है ना, उसके, उसके ब्लैक डॉल की, भाई ये ब्लैक डॉल क्यों रखी हुई है। अच्छा, कलर भी उसका था। ही वाज बैफल्ड, वही बहुत चकरा गए, to see it and exclaimed that he had never seen anything like that in his entire life. नहीं समझे कि देखिए आप अपने इंडिया में भी जो डॉल्स आते हैं वो कैसे कलर के होते हैं, वाइट होते हैं। देखिए ये आया अमेरिका वगैरह साइड से, यूरोपियन कंट्री से आया, इसलिए हमारे देश में भी कोई ब्लैक आप देखेंगे ब्लैक सा कोई डॉल नहीं होता है। तो समझिए कि वो तो जान करके उसी देश के उस साइड के रहने वाले हैं, तो उनके लिए तो ब्लैक डॉल रखना और अजीब सी बात होगी। तो ये देख करके, क्योंकि उन्होंने लाइफ में ऐसा नहीं देखा था किसी को ब्लैक डॉल रखते हुए, लेकिन इस बच्ची ने रखा था, इसके लिए वो मायने नहीं रखता था, उसे पसंद आया होगा। In para 32 Mister Norton says that the world is not ready, है ना, कि वर्ल्ड रेडी नहीं है किस चीज़ के लिए, for mixed people, though she does not mind them. Do you think she is being honest about her feelings? तो आंसर है mister no, Mrs Norton is honest about her feelings for mixed people because she does not mind, कि वो माइंड नहीं करती, मिस्टर नॉर्टन ही थोड़े ये थे। Carol as much as Mister Norton does, जितना कि मिस्टर नॉर्टन करते। In fact she keeps reminding Mister Norton that she is just a child, कहती भी है कि वो भी अरे ये बच्ची है भाई अपना, है ना, उससे क्या विशेष पूछना। She makes a little gestures, है ना, वो जेस्चर इसके लिए अपना हाव भाव मुद्रा, मतलब मुंह से चेहरे से इशारा करना। Ask Mister Norton to wake the girl up, कि लड़की को जगाओ, फॉर द मील, खाने के लिए। She also urges Mister Norton to make Way for Carol when she gets up to go to the bathroom, है ना, और उठे तो उसको बाथरूम के लिए कहना है, मतलब ये बच्ची से अपनापन है, बच्ची है किसी भी जाति धर्म से है तो क्या है, और वो भी विदाउट पेरेंट्स वो यात्रा कर रही थी। चलिए शी है, कहता है कि what do you think is the difference between Carol and the Norton in the way they approached people, do they beat everyone equally, sorry treat, do they treat everyone equally, क्या वे जो है इक्वली ट्रीट करते हैं सबके साथ। चलिए जानते हैं इसके आंसर को। तो कहता है कि Carol is, Carol is still too young to be conscious of differences of race and ethnicity, है ना, वही जो जातीयता कहिए, दैट डिवाइड द वर्ल्ड, जो इस दुनिया को बांटता है। Hence her approach to most people is non judgmental, तो वो किसी को जज नहीं करती इसलिए। इन शार्प कंट्रास्ट, कंट्रास्ट में समझते हैं ना, जस्ट अपोजिट कह लीजिए एक तरह से। जैसे कह Ram is tall but Shyam is small, Ram लंबा है लेकिन श्याम छोटा है, तो ये कंट्रास्ट हो गया। जैसे हम कपड़ों में कंट्रास्ट कहते हैं, ऊपर हमने लाइट कलर के शर्ट पहने, नीचे पैंट जो है वो हमने पैंट जो है वो हमने डार्क कलर के पहने, तो ये भी कंट्रास्ट है। तो वही है कि उसके जस्ट कंट्रास्ट, मतलब वो तो कुछ नहीं जानती थी, कुछ ऐसा नहीं, लेकिन ये in contrast the Nortons were from the very beginning, वो एकदम शुरू से ही थे डिसअप्रूविंग ऑफ कैरल कि भाई ये तो ब्लैक है, मतलब अजीब है, मतलब ना ब्लैक है ना ये है। They kept prodding यानी उकसाना her about her ethnic identity, मतलब डिफरेंट क्वेश्चंस पूछ करके। Wondered if she is of a mixed race, कि क्या वो मिक्स्ड रेस की है, मतलब ब्लैक एंड वाइट दोनों का मिक्स, हालांकि रियल में तो थी, लेकिन वही फिर है कि भाई ये पूछना नहीं चाहिए, वो भी खास करके एक बच्ची हो तो उससे तो बिल्कुल भी नहीं पूछना चाहिए, वो भी विदाउट पेरेंट्स ट्रेवल कर रही हो। चलिए fourth question, I never just use just one colour, मैं कभी एक कलर नहीं यूज़ करती। What is Carol talking about? तो Mister Norton curious about Carol's ethnic roots, उसके एथनिक रूट्स के, जातीयता के रूट के बारे में पूछते हैं। तो ask her what colour she would make her father's face, कि उसके फादर का फेस किस कलर का होगा, if she, she were to draw him, यदि उसका पिक्चर खींचना हो तो। कैरल बड़े, हालांकि थोड़ा बचा के पूछ रहे, लेकिन नहीं पूछना चाहिए ना, वो भी बार बार, एक बार में तो चलिए। Carol is puzzled by the question and obviously does not know what colour to use, कौन सा कलर यूज करे। So she says that she would never use one colour, कहते कि नहीं मैं कोई वन कलर नहीं, मैं तो बहुत सारे कलर अपने फादर के लिए यूज़ करूँगी, ठीक है। फिर है कि, अ, बी में है कि Carol's mother is a white woman but Carol says she would colour her using different colours, है ना। What do you think that it is, है ना, क्या है ये। तो Carol wants to colour her mother in different shades in spite of the fact that she is a white woman. भले ही वो वाइट है यानी फादर ब्लैक है, लेकिन वो क्या हो, this is because there is no one colour to depict the, uh, whiteness of skin, कि कोई एक कलर से क्या हो जाएगा कि वाइटनेस की एकदम से वाइट नहीं। She फॉल्टर्स यानी लड़खड़ाती है, लड़खड़ा मतलब डायरेक्ट ना जवाब दे करके, and says that she could be yellow, कि वो येलो हो सकती है। But when the Nortons ask if her mother is Chinese, वो ये पूछते हैं कि क्या तुम्हारी माँ चाइनीज है, तो सी डिसएग्रीज, नहीं भाई चाइनीज तो बिल्कुल भी नहीं है। She then mentions that her mother's face could be red, वो फिर कहते कि नहीं रेड हो सकता है। Moreover at such at young age, सही बात पूछिए तो इतना कम उम्र में, यंग माने मैंने बताया कम भी होता है, जवान भी होता है, छोटा छोटी भी होता है, तो इस छोटी उम्र में Carol is not aware how differences in skin tone denotes one ethnic identity, कि कैसे जो है कि स्किन के कलर में जो है डिफरेंस हो तो उससे उसकी एथनिक आइडेंटिटी जो है वो डिफर करती है, तो इसके बारे में वो नहीं जानती है, एज ए चाइल्ड वो नहीं जानती है। चलिए आगे है हमारा क्वेश्चन नंबर सी, और कहता है what does this tell us about the labels black and white, है ना, क्या कहता है ये ब्लैक एंड वाइट का label that are used for people, जो लोगों के लिए यूज़ किया जाता है, आर दे एक्यूरेट, क्या वो सही है, do children think in term of these labels, क्या बच्चे इस लेवल में सोचते हैं। तो कहता है आंसर में the labels black and white are nothing but social constructs, है ना, ये समाज का बनाया हुआ है। Children like Carol are easily the least discriminate, वो एकदम इसमें से डिस्क्रिमिनेट नहीं होते हैं। This is obviously proved by the fact that the protagonist Carol knew the peoples come in different skin, वो जानती है डिफरेंट स्किन टोन्स में आती है, but she never pass discriminately comments, है ना, while dealing with the white people, कि कभी ऐसा नहीं कि वो वाइट भी है तो उसके साथ कोई ऐसा, वो तो डिस्क्रिमिनेशन नहीं जानती है। Children do not recognise these labels unless they are consciously made aware of their ethnic origin, जब तक वो तब तक नहीं बताते जब तक कि उनको अपने ओरिजिन के बारे में हम ही यहाँ इंडिया में बताने लगते हैं कि वो ऐसा है, वो धर्म वाला ऐसा है, वो जाति का ऐसा होता है, तभी वो जानते हैं, अन्यथा कैसे जानेंगे। एंड रेशियल, है ना, स्टैंडिंग इन द सोसाइटी. तो हमें इन सब चीज़ों को नहीं रखना चाहिए माइंड में। धीरे धीरे यही सब हम लोग कर रहे हैं, ज़्यादा सोशल मीडिया वगैरह को देखकर बच्चे भी आजकल हमारे इंडिया में अवेयर हो रहे हैं, अन्यथा पहले ये सब बातें हम लोग भी काफ़ी उम्र तक नहीं जानते थे। What do you think Carol has learned about people and their attitude towards race, है ना, क्या वो सीखती है रेस के बारे में। Do you think her innocent outlook on life will remain the same after flight, क्या उस फ्लाइट के बाद उसका एटीट्यूड रहेगा same. Young Carol who was so far not affected by the social discrimination, अभी तो बच्ची है तो सोशल डिस्क्रिमिनेशन उसके साथ नहीं हुआ होगा, was made conscious of her own racial identity by the Nortons, वो सच सही पूछे तो नॉर्टन्स के द्वारा वो जानी। She understood that she was mulatto, अब ये मुलेटो शब्द ही नहीं जानती थी। ए चाइल्ड ऑफ पेरेंट्स, जो कि मैंने बताया, a child of parent who were not of the same ethnicity, है ना, एथनिक आइडेंटिटी, मतलब दोनों ब्लैक या दोनों वाइट नहीं थे, मिक्स्ड थे। This realisation was bound to change her innocent outlook, निश्चित रूप से इसका आउटलुक चेंज हुआ होगा ऑन लाइफ, है ना। One flight to her grandparents changed her entire life, है ना। वन फ्लाइट, ये वन फ्लाइट ये ध्यान से देखेंगे, यानी एक फ्लाइट जो ये जा रही थी, यानी जो उड़ान भरी थी हवाई जहाज़ पे, जो अपने ग्रैंड पेरेंट्स के जा रही थी, वो उसके लाइफ को, पूरे लाइफ को चेंज कर दिया। मतलब ऐसे एक सवाल से कैसे असर पड़ता है इन बातों का, ये हमें भी ख्याल रखना चाहिए ज़िंदगी में।
आप सभी बच्चे भी ख्याल रखें किसी से किसी की जाति धर्म इत्यादि आदि के बारे में बिल्कुल भी ना पूछे। Do you think it was thoughtless of the Nortons to ask a child such question? क्या उनका थॉटलेस था? बिल्कुल था। Would they have asked an adult the same questions? क्या वो एक बड़े से पूछते? तो बिल्कुल it was thought thoughtless of the Nortons to ask Carol questions about their racial sorry her racial identity. They know that she was a child. वो जानना चाहिए उनको कि वो मतलब जान रहे थे वो कि वो एक चाइल्ड है, ट्रैवलिंग विदाउट हर पेरेंट्स, बिना पेरेंट्स के। They took advantage of her vulnerability and innocence. वो उसके मतलब शांतचित्तता को जो है वो फ़ायदा उन्होंने उठाया, एडवांटेज लिया, asking her insensitive question, insensitive question पूछ के। वैसे तो they probably would not have dare to ask, मुझे लगता है मतलब कि वो शायद वो ये इतनी हिम्मत नहीं करते किसी एडल्ट से सेम क्वेश्चन पूछने का। देखिए पूछने को बड़े से फिर भी पूछ ले तो चलेगा, लेकिन वो पूछते नहीं, ये बच्ची है तो इसलिए भाई क्या ज़रूरत है तुमको, तुम्हारा उसको क्या तुम्हारे घर में वो रहने जा रही है, क्यों पूछोगे। चलिए तो यहाँ तक ये आपका था क्वेश्चन आंसर, ये एक्सप्लेनेशन वाले होते हैं, बाकी अप्रिसिएटिंग द टेस्ट है, टेक्स्ट है। तो इन सब के मैं चाहूँगा कि आप लोग जैसा कि मैं हर वीडियो में करता हूँ, इन सबको आप अपने नोट्स मेकिंग के लिए आप या तो इसको स्क्रीनशॉट ले लें इसका, या फिर इसको पॉज करके आप आराम से नोट कर लें। चलिए स्क्रीनशॉट लेने से आपकी मेमोरी थोड़ी भर जाएगी, इसलिए बेटर रहेगा। तो मैं इस तरह से करके ये जो एक्सप्लेन करने वाला है, जिसे कि आपको chapter समझ में आए तो क्वेश्चन आंसर्स होते हैं, उसको मैं कर ही देता हूँ। ये सबको आप नोट कर लें। यहाँ पर ए का वन टू थ्री हो गया। चलिए फोर से अब चलते हैं, फोर से लेकर के ये सिक्स तक आपका फिर यहाँ पर हो गया, फोर फाइव सिक्स। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर फिर इसका बी है, बी में आप देख लेंगे यहाँ से वन से लेकर के सिक्स तक है बी में। आगे बढ़ते हैं, वर्ड्स इन यूज़ है, वर्ड्स इन यूज़ टोटल यहाँ पर वन से लेकर सिक्स तक है वर्ड्स इन यूज़ का। ये थोड़ा लास्ट का हो सकता है आपको नहीं दिख रहा होगा, अब दिख रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे है राइटिंग, लास्ट यही राइटिंग हमारा होता है। राइटिंग थोड़ा बड़ा होता है तो इसको आराम आराम से आप इसको नोट कर लें। वैसे राइटिंग आपको खुद से <clears throat> प्रैक्टिस करना चाहिए और उसमें कोई कन्फ्यूज़न हो तब जा कर के इसमें से थोड़े आइडियाज़ लेने चाहिए। चलिए ये यहाँ पर मान लीजिए हो गए, आपको यहाँ तक दिख गए होंगे पेरेंट्स तक, या चलिए यहाँ नो, मिस्टर नॉर्टन से, चलिए इसके बाद वाले को लेकर के मैं कर देता हूँ। चलिए तो यहाँ पर समाप्त हो गया। यहाँ से मैंने आ, यहाँ से मैंने लाइन किया था तो यहाँ पर ये समाप्त हो गया।
इस प्रकार से मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये हेल्पफुल रहा होगा। यदि हेल्पफुल रहा हो तो कमेंट करें, कभी-कभी बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स आते हैं। कल ही हमारे एक पेरेंट्स ने कमेंट किया था कि हमारे बच्चे का कल टेस्ट है और इससे बहुत हेल्प मिला। चलिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और कुछ लोग जो है वो अजीबो गरीब कमेंट करते हैं, खैर मैं उनकी परवाह नहीं करता, उनको मैं रिमूव कर देता हूँ उनके कमेंट्स को और बाद में उनको चैनल से भी मैं हटा देता हूँ। कुछ लोगों का ये कहना है प्रोनाउंसिएशन वगैरह के बारे में, मैं फिर से एक बार बता दे रहा हूँ कि मैं बिहार से हूँ और मैं गवर्नमेंट स्कूल में टीचर हूँ, तो मेरा जितना भी प्रोनाउंसिएशन है वो बहुत अच्छा है। पहले मैं CBSE के दो बड़े स्कूलों में यहाँ अपने शहर में पढ़ा चुका हूँ, Holy Mission senior secondary school और जीडी मदर इंटरनेशनल स्कूल। तो उन सब के समय वो आठ साल पहले मैंने गवर्नमेंट स्कूल में ज्वाइन कर लिया, तो उसके बाद से जो है सो प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा ही होना है, बट आपको क्वालिटी से मतलब है ना, आपकी प्रोनाउंसिएशन ठीक है, आप इसको अपने प्रोनाउंसिएशन में पढ़े, कंटेंट मैं देता हूँ उसको आप ध्यान में रखें। चलिए, आपको कैसा लगा वीडियो जरूर कमेंट करके बताएं। चैनल पे नए हैं या सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर ले और साथ में प्रेस कर दे बेल आइकन, जिससे कि इसी प्रकार से हमारे वीडियो जब बने तो सबसे पहले आपके पास आ जाए Gulmohar सेवन एंड एट के, है ना, और पहले के वीडियोज आपको ढूंढने में आसानी हो। इसके अलावा मैं बताना चाहूँगा हमारे चैनल पर आपको CBSE के क्लासेज एट से लेकर ट्वेल्थ तक और बिहार बोर्ड के क्लासेज इलेवन और ट्वेल्व के इंग्लिश सब्जेक्ट का भी सोल्यूशन आपको मिलता है, तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।